प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का विश्वास और शाह का हाथ होने की वजह से भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव और बंगाल के भाजपा के लिए योद्धा बनकर नायक की तरह उभरे Kailash Vijayvargiya ने मीडिया से चर्चा में कहा कि करीब 4.5 साल पूर्व मुझे जब पश्चिम बंगाल का प्रभारी बनाया गया और मैं जब प्रभार के बाद पहली बार कोलकाता गया तो वहां की स्थिति परिस्थिति देखकर भौचक था। हमारे पास ठीक से नेता तो दूर कार्यकर्ता भी नहीं थे। Kailash Vijayvargiya बोले, मैंने अमित शाह को बताया कि बंगाल का एजेंडा 5 साल में नहीं बल्कि 15 साल में होगा। इस पर शाह ने कहा था, तुम्हें केवल 5 साल के लिए बंगाल भेजा गया है और इसी में लक्ष्य भेदना है, मैं तुम्हारे पीछे खड़ा हूँ। पहले वामपंथी और कांग्रेस कार्यकर्ताओं की हत्या होती थी, लेकिन जब हमने योजना बनाकर पश्चिम बंगाल में भाजपा को खड़ा करना शुरू किया तो टीएमसी के हत्यारों की निगाह भाजपा कार्यकर्ताओं पर आ गई। Kailash Vijayvargiya ने साफ तौर पर कहा कि अभी तक 103 भाजपा कार्यकर्ताओं की हत्या हो चुकी है। Kailash Vijayvargiya ने यहां तक कहा कि पश्चिम बंगाल में सिंडिकेट काम करता है और टीएमसी से जुड़े सिंडिकेट के भी 3 ग्रुप हैं, वे भी अपने वर्चस्व की लड़ाई में एक दूसरे को नुकसान पहुंचाते हैं। भाजपा की ताकत बढ़ने लगी तो ये सिंडिकेट भाजपा कार्यकर्ताओं पर हमले करने लगा। भाजपा के लिए पश्चिम बंगाल के साथ केरल भी चुनौती वाला राज्य था, लेकिन पहले हमने पश्चिम बंगाल की चुनौती को लिया और वहां हमने अलग अलग रूप में अलग अलग जिलों के तहसील और वार्ड स्तर पर पहुंचकर स्थिति को जानते हुए कार्यकर्ताओं की टीम तैयार करना शुरू की, जो कि टीएमसी, वामपंथी और कांग्रेस से त्रस्त थे। मेरे साथ 2 और लोग सह प्रभारी के रूप में थे जो संघ से भी जुड़े हुए थे। हम 3 लोगों ने जब दौरे शुरू किए और कार्यकर्ताओं के विश्वास बढ़ाया तो लगा कि कार्यकर्ता जुड़ रहे हैं, और जब टीएमसी को लगा कि भाजपा बढ़ रहे हैं तो उन्होंने धमकाना भाजपा कार्यकर्ताओं को शुरू कर दिया। Kailash Vijayvargiya ने खुलकर ये भी बताया कि प्रारंभिक दौर में हमें लगा कि लंबा समय हमें लगेगा और लोगों को विश्वास भी नहीं था। लोग कहते थे कि 0 से 2 सीट और 3 सीट के बाद अब लोकसभा सीट आगे बढ़ाना आसान नहीं है, मेहनत भी करोगे तो 5 से 6 लोकसभा सीट जीत सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं। तब मैंने लोगों से कहा कि हम कम से कम 25 लोकसभा सीट जीतने का लक्ष्य है, तो लोगों ने मुझे ऊपर से नीचे तक देखा और कहा कि तुम नहीं कर पाओगे, और लोग मुझ पर हंस दिया करते थे। Kailash Vijayvargiya बेबाक उन्हें देखकर कहा कि भाजपा के अभी जितने राष्ट्रीय महासचिव हैं उनसे राजनीतिक अनुभव मेरे पास ज़्यादा था, क्योंकि मैं पार्षद से लेकर विधायक और मंत्री भी बना, महापौर भी रहा और विकास भी किया। अलग अलग विधानसभा में विधायक होने के कारण अनुभव भी बढ़ता गया। राजनीतिक परिस्थिति से अनुभव भी मेरा बढ़ाया और अनुभव बंगाल की विपरीत परिस्थिति में काम आया। Kailash Vijayvargiya ने मीडिया से कहा कि मुझे हर तरह के अनुभव थे और जिस तरह इंदौर मील के क्षेत्र नंदानगर में रहता हूं, वहां की स्थिति और परिस्थितियां ऐसी थी कि ज़रा ज़रा सी बात पर तलवार और हॉकी निकलती थी और इसके बावजूद हमने वहां काम किया और ऐसी ही परिस्थितियां पश्चिम बंगाल में दिखी तो उनसे निपटने की योजना हमने बनाई, हम घबराए नहीं। इंदौर के नंदानगर का अनुभव पश्चिम बंगाल में काम आया। राष्ट्रीय महासचिव Kailash Vijayvargiya ने यह भी कहा कि मेरे पिता मील में मजदूर थे और मील में जिस तरह से आंदोलन हुआ करते थे वो आंदोलन भी हमने करीब से देखे हैं और वो आंदोलन का अनुभव भी हमने बंगाल में उपयोग किया।
Kailash Vijayvargiya बोले कि मैं पहली बार कोलकाता गया तो वहां मैंने होर्डिंग लगे हुए देखे। होर्डिंग पर ममता बनर्जी को नमाज पढ़ते हुए दिखाया तो मैं वहां गाड़ी रुकवाकर उस चित्र को गौर से देखा, क्योंकि नमाज पढ़ने वालों के बीच ममता बनर्जी भी नमाज पढ़ रही थी। तो कुछ लोग इस मामले में बात की तो कहा कि मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी इसी तरह नमाज पढ़ने जाती है। मुहर्रम और दुर्गा पूजा पर भी Kailash Vijayvargiya खुलकर बोले और कहा कि पश्चिम बंगाल में दुर्गा पूजा सबसे बड़ा त्यौहार होता है और विसर्जन का जुलूस भी सबसे बड़ा होता है। मुहर्रम के कारण दुर्गा विसर्जन का कार्यक्रम रोका गया, इस पर जनता ने ही एक्शन लिया था और कुछ जगह विरोध भी हुए थे, यहाँ तक कि कुछ थानों में आग तक लगा दी गई थी। विजयवर्गीय ने कहा कि कुछ खबरें तो अखबारों तक में नहीं छपी थी। Kailash Vijayvargiya ने कहा कि मैंने वर्ग से ऊपर उठकर किसी वर्ग विशेष को लेकर गलत उंगलियां उठती हैं। पश्चिम बंगाल में हमने मुस्लिम उम्मीदवार भी लड़ाए जो कि दूसरे नंबर पर रहे और मुस्लिम बस्तियों में भी प्रचार के लिए कई क्षेत्रों में पहुंचे और कई मुस्लिम कार्यकर्ताओं को हमने जोड़ा। इस पर Kailash Vijayvargiya ने कहा कि इंदौर में सबसे ज़्यादा मुस्लिम नेता कार्यकर्ता मेरे पास है, इसलिए जब मैं चुनाव लड़ा तो मुझे मुस्लिम के वोट भी मिले। मैं मुस्लिम समाज के हर कार्यक्रम में पहुँचता हूँ, इसी कारण हमें टीएमसी, वामपंथी और कांग्रेस के परंपरागत वोट मिले और हमने उसमें सेंध लगाई। Kailash Vijayvargiya ने यह भी कहा कि बंगाल को बचाना है तो वहाँ घुसपैठियों को रोकना होगा, क्योंकि वहाँ के लोगों का जो व्यवहार है वो विचित्र है और जितने घुसपैठिए बांग्लादेश और अन्य जगह से घुस रहे हैं उतना वहाँ नुकसान हो रहा है। बंगाल में घुसपैठिए अवैध संचालन वहाँ से चला रहे हैं, उसे भी रोकना जरूरी है। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव Kailash Vijayvargiya ने सीधे सीधे भाजपा की इच्छा शक्ति का उदाहरण कांग्रेस के दिग्गज नेता अर्जुन सिंह की विधानसभा का दिया। विजयवर्गीय ने कहा कि हमारे पास अर्जुन सिंह की विधानसभा में किसी समय उम्मीदवार तक नहीं मिलता था, हमने वहां भी कार्यकर्ता खड़े किए। Kailash Vijayvargiya ने कहा कि राजनीति में सीधे सीधे मुकाबला होता है और यहाँ पदक तय नहीं होता, यहाँ हार होती है या जीत होती है। खेल की तरह स्वर्ण, रजत और कांस्य पदक नहीं मिलते हैं, सीधा जीत या हार का तमगा मिलता है। हमने हार को बदलने की कोशिश की और संगठन के साथ खड़ा करने की कोशिश की और पश्चिम बंगाल में जो कोशिश की वो सफल रही।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.